यह है आपका अपना चैनल my portal. वार्षिक मूल्यांकन कक्षा एक से चार और छः से कैसे होंगे परीक्षा के विस्तृत निर्देश अब हमारे सामने आ गए हैं। टाइम टेबल क्या होगा और कैसे हम इस परीक्षा को विधिवत तरीके से संचालन करेंगे, इस संबंध में बहुत ही विस्तृत निर्देश हमारे साथ है। आइए देखते हैं। जब तक हम शुरू करते हैं वीडियो दिखाने की तैयारी, तब तक आपसे अनुरोध है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथियों, कक्षा एक, दो, तीन और चार, इसके अलावा कक्षा छः और सात की परीक्षा कैसी होगी, पहले देखते हैं परीक्षा का टाइम टेबल क्या है, कब से परीक्षाएँ होंगी, और फिर देखते हैं क्या है संचालन के निर्देश rajyashikshakendra भोपाल के। कक्षा तीन से चार की जो परीक्षाएँ आयोजित होना है वो होंगी 28 मार्च से 22 अप्रैल तक, और इनके लिए कक्षावार, दिनवार विषय निर्धारित हैं। जैसे कक्षा तीन और चार के लिए अट्ठाईस तीन को होगा वो प्रोजेक्ट कार्य हेतु सभी विषयों की बुकलेट बच्चों को प्रदान करना है और विषय शिक्षक द्वारा पूर्ण करने संबंधी आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान करना है। कक्षा तीन का जो 16 अप्रैल को पेपर होगा वो है लिखित सामान्य हिंदी का, और कक्षा चार का भी लिखित में होगा सामान्य हिंदी का। और ये प्रश्न पत्र अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि माध्यम के परीक्षार्थियों के लिए ही होगा। 18 अप्रैल सोमवार को प्रथम भाषा विशिष्ट हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी का, और कक्षा चार का लिखित भाषा सामान्य अंग्रेजी और अन्य का होगा। 19 तारीख का जो प्रश्न पत्र होगा वो है द्वितीय भाषा सामान्य अंग्रेजी व अन्य, और कक्षा चार के लिए लिखित पर्यावरण अध्ययन का होगा 19 अप्रैल को। 20 अप्रैल का जो पेपर निर्धारित है कक्षा तीन के लिए वो है गणित और संगीत, जो कि दृष्टि बाधितों के लिए है, और कक्षा चार के लिए प्रथम भाषा विशिष्ट हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि। 21 अप्रैल को जो प्रश्न पत्र निर्धारित है वो है लिखित पर्यावरण का कक्षा तीन के लिए, और कक्षा चार के लिए गणित, संगीत, दृष्टि बाधितों के लिए। 22 तारीख को होगा लिखित अतिरिक्त विषय यानी कि सामान्य उर्दू और मराठी का, और कक्षा चार के लिए होगा अतिरिक्त विषय सामान्य उर्दू और मराठी आदि का। परीक्षा के लिए जो समय निर्धारित किया गया है वो है 9 बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक। इसी तरह से कक्षा छः और सात, इनका भी टाइम टेबल हमारे सामने स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। परीक्षा का समय है सुबह नौ बजे से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक, और इसमें भी 28 तारीख को प्रोजेक्ट कार्य होना है। 16 तारीख को तृतीय भाषा सामान्य, जिसमें संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, मलयालम आदि भाषाएं, चित्रकला, मुख बधिरों हेतु, और कक्षा सात के लिए विशिष्ट हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि सहायक वाचन सहित। 18 अप्रैल को जो प्रश्न पत्र है कक्षा छः के लिए वो है गणित, संगीत, दृष्टिबाधितों हेतु, और सातवीं को विज्ञान का प्रश्न पत्र होगा। 19 तारीख को लिखित सामाजिक विज्ञान का पेपर है कक्षा छः के लिए, और सात के लिए भी सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र होगा।
बीस तारीख को विज्ञान और कक्षा सात के लिए द्वितीय भाषा सामान्य अंग्रेजी या अन्य इसका प्रश्न पत्र होगा। इक्कीस अप्रैल को कक्षा छः के लिए प्रथम भाषा विशिष्ट का होगा, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि, और कक्षा सात में तृतीय भाषा सामान्य संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, मलयालम आदि भाषाएँ। बाईस अप्रैल को जो प्रश्न पत्र होगा वो होगा द्वितीय भाषा सामान्य और अंग्रेजी, और कक्षा सात के लिए होगा लिखित गणित, संगीत, दृष्टिबाधितों हेतु। तेईस अप्रैल को जो प्रश्न पत्र होगा कक्षा छः के लिए वो होगा लिखित सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि माध्यम के परीक्षार्थियों हेतु। सातवीं के लिए होगा लिखित सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि माध्यम के परीक्षार्थियों के लिए। ये तो था टाइम टेबल कक्षा तीन और चार और छः और सात का। अब आपको बता देते हैं संचालन के निर्देश। इसके लिए जो पत्र आया है वो आया है rajyashikshakendra से तेईस मार्च को और पत्र क्रमांक है बीस इक्यासी। पत्र भेजा गया है समस्त कलेक्टर्स को और इसका जो विषय है वो है वार्षिक मूल्यांकन वर्ष इक्कीस बाईस कक्षा एक से चार और कक्षा छः सात मूल्यांकन के निर्देश। पत्र में लिखा हुआ है कि लॉकडाउन के कारण लंबे समय तक विद्यार्थियों को लर्निंग लॉस के दृष्टिगत उपरोक्त संदर्भित पत्र क्रमांक तीन के द्वारा सभी शासकीय प्राथमिक व माध्यमिक विद्यालयों की कक्षा एक से आठ में पाठ्यक्रम को पुनः नियोजित करते हुए साठ प्रतिशत पाठ्यक्रम फेस टू फेस मोड में पढ़ाने और चालीस प्रतिशत पाठ्यक्रम होम असाइनमेंट प्रोजेक्ट वर्क के रूप में कराने के निर्देश दिए गए हैं। अकादमिक सत्र इक्कीस बाईस हेतु वार्षिक मूल्यांकन कक्षा पाँच और आठ को छोड़कर विस्तृत निर्देश निम्न अनुसार हैं। निर्देश क्रमांक एक कुछ इस तरह से है। वार्षिक मूल्यांकन आयोजन की तिथि व अवधि लिखा हुआ है। संलग्न समय सारणी के अनुसार प्रदेश की समस्त शासकीय प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में कक्षा तीन, चार व छः सात में अध्ययनरत सभी बच्चों का वार्षिक मूल्यांकन 16 अप्रैल से 23 अप्रैल की अवधि में किया जाएगा। दूसरा निर्देश कुछ इस तरह से है कि कक्षा एक और दो में मूल्यांकन का स्वरूप क्या होगा। कक्षा एक और दो में अध्ययन अध्यापन की सतत प्रक्रिया के साथ ही मूल्यांकन भी किया जाएगा। कक्षा एक दो के बच्चों का मूल्यांकन शालाओं को उपलब्ध कराई गई अभ्यास पुस्तिका में संलग्न आकलन मूल्यांकन वर्कशीट विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित के आधार पर किया जाएगा। कक्षा एक और दो हेतु मराठी विशिष्ट, उर्दू विशिष्ट विषय की आकलन वर्कशीट राज्य स्तर से जिलों को उपलब्ध कराई जाएगी। मराठी व उर्दू विषयों के लिए कक्षा एक व दो की एकीकृत वर्कशीट होगी, अर्थात कक्षावार पृथक पृथक नहीं होगी। मूल्यांकन अभ्यास पुस्तिका संलग्न आकलन वर्कशीट में प्रत्येक विषय का पूर्णांक सौ सौ अंक का होगा। निर्देश क्रमांक तीन, अभ्यास पुस्तिका वर्कबुक कक्षा एक और दो में दी गई अभ्यास वर्कशीट व मूल्यांकन वर्कशीट पर कार्य की प्रक्रिया। इसमें लिखा हुआ है कि वर्कबुक में दी गई वर्कशीट पर कार्य। सर्वप्रथम वर्कबुक में दिए गए विषय हिंदी, गणित, अंग्रेजी की अभ्यास वर्कशीट पर कार्य कराया जाए। वर्कशीट पर कार्य करने हेतु क्रम वही रहेगा जो क्रम वर्कबुक में है। वर्कबुक में दी गई मूल्यांकन वर्कशीट पर कार्य। इसके बाद 14 मार्च से 25 मार्च की अवधि में शाला में ही मूल्यांकन वर्कशीट पर कार्य कराया जाए। शाला को स्वतंत्रता रहेगी कि कक्षा एक व दो के विषयवार मूल्यांकन हेतु विद्यालय स्तर पर टाइम टेबल तैयार करें तथा इसके आधार पर विद्यार्थियों से मूल्यांकन वर्कशीट पर शाला में कार्य करवाएँ। अगला निर्देश कुछ इस तरह से है कि प्रतिभा पर्व में उपयोग की गई वर्कशीट को छोड़कर विषयवार शेष मूल्यांकन वर्कशीट को 100 अंक के अधिभार में विभाजित कर बच्चों से कार्य कराया जाए। मूल्यांकन वर्कशीट की जांच करना, इसके संबंध में जो निर्देश है वो भी आप सुन लीजिए। विषयवार समस्त वर्कशीट पर कार्य पूर्ण होने के बाद पूर्ण वर्कबुक को बच्चों से शाला में जमा करा लिया जाएगा। उसके बाद वर्कशीट की जांच 13 अप्रैल के पूर्व अनिवार्यतः कर ली जाए। पूर्णांक में से विषयवार प्राप्तांक मूल्यांकन अभिलेख में अंकित की जाए व बच्चों का परीक्षा परिणाम तैयार किया जाए। वर्कशीट पर कार्य पूर्ण करने के उपरांत इन्हें शाला में अभिलेख के रूप में रखा जाए। किसी भी दशा में वर्कबुक में से वर्कशीट को फाड़कर अलग ना किया जाए। तो ये तो थे निर्देश कक्षा एक और दो की परीक्षा के संबंध में। और अब हम आपको बताते हैं कक्षा तीन, चार और छः सात में मूल्यांकन वर्कशीट का क्या स्वरूप होगा। कक्षा तीन, चार और छः सात में प्रत्येक विषय हेतु पूर्णांक सौ निर्धारित रहेगा। वर्कशीट में साठ प्रतिशत लिखित तथा चालीस प्रतिशत प्रोजेक्ट कार्य हेतु अधिभार निर्धारित रहेगा। वर्कशीट के दो भाग हैं, खंड आ और खंड प। विषय के कौशल आधारित प्रश्न खंड आ में एवं प्रोजेक्ट वर्क के प्रश्न खंड बा में शामिल रहेंगे। प्रत्येक कक्षा के सभी विषयों के प्रोजेक्ट कार्य एक ही बुकलेट में होंगे। खंड आ में 24 प्रश्न लिखित कार्य हेतु होंगे तथा खंड बा में दो प्रश्न प्रोजेक्ट कार्य हेतु होंगे। इस प्रकार दोनों खंड मिलाकर कुल 26 प्रश्न रहेंगे। खंड आ अंतर्गत पूछे गए प्रश्नों के उत्तर निर्धारित समय सारणी टाइम टेबल अनुसार बच्चे द्वारा शाला में लिखे जाएंगे।
खंड व अंतर्गत प्रोजेक्ट वर्क से संबंधित प्रश्न बच्चे घर पर रहकर हल करेंगे व निर्धारित समय सीमा में शाला में जमा करेंगे। वर्कशीट में ही प्रश्नों के उत्तर व प्रोजेक्ट वर्क लिखने हेतु स्थान दिया रहेगा, अर्थात वर्कशीट का स्वरूप प्रश्नपत्र सह उत्तर पुस्तिका के रूप में होगा। प्रोजेक्ट वर्क अंतर्गत इस प्रकार के प्रश्न रखे गए हैं जिससे बच्चे जानकारी अवलोकन के आधार पर पता लगाएंगे, विश्लेषण करेंगे, निष्कर्ष निकालेंगे और अपनी टीप लिखेंगे। प्रोजेक्ट वर्क से आशय यह नहीं है कि बच्चे से कोई मॉडल बनवाया जाए। ये प्रोजेक्ट ऐसे होंगे जो कि पूर्णतः घर में उपलब्ध रोजमर्रा की सामग्री के आधार पर या घर के सदस्यों से जानकारी एकत्र कर पूर्ण किए जा सकेंगे। अब पांचवा बिंदु हम आपको बता देते हैं। वार्षिक मूल्यांकन हेतु एडग्रेड पाठ्यक्रम को बनाया जाएगा। बिंदु क्रमांक छः कुछ इस तरह से है कि समय विभाग चक्र में दिए गए विषयों के अतिरिक्त यदि संस्था स्तर पर अन्य विषय का अध्यापन कार्य करवाया जा रहा है तो उसके प्रश्न पत्र की व्यवस्था शाला स्तर पर की जाएगी। नौवां नंबर निर्देश कुछ इस तरह से है कि प्रोजेक्ट बुकलेट बच्चों को वितरित व बच्चों द्वारा हल की गई बुकलेट शाला में जमा करना। इसके संबंध में जो निर्देश है वो भी हम आपको बता देते हैं। दिनांक 28 मार्च 20 को प्रोजेक्ट कार्य हेतु सभी विषयों की प्रोजेक्ट बुकलेट बच्चों को शाला में प्रदाय की जाए व विषय शिक्षक द्वारा बच्चों को प्रोजेक्ट बुक हल करने संबंधी आवश्यक निर्देश प्रदान किए जाएं। बच्चों द्वारा हल की गई प्रोजेक्ट बुक शाला में दिनांक 11 अप्रैल 22 तक जमा कराई जाए। शिक्षकों द्वारा जांच कार्य 16 अप्रैल 2022 तक पूर्ण कर लिया जाए। बिंदु क्रमांक 10 कुछ इस तरह से है कि वर्कशीट की जांच व मूल्यांकन अभिलेख भरना। इसमें जो निर्देश हैं वो इस तरह से हैं कि शाला में अतिरिक्त रूप से प्रदान की गई वर्कशीट व बुकलेट पिन निकालकर विषयवार बुकलेट्स को अलग अलग करके शाला प्रधानाध्यापक द्वारा संबंधित विषय शिक्षकों को उनके विषय की वर्कशीट उपलब्ध कराई जाए। शिक्षकों द्वारा वर्कशीट के आधार पर आदर्श उत्तर तैयार किए जाएं। शिक्षकों द्वारा आदर्श उत्तर के रूप में हल की गई बुकलेट वर्कशीट को शाला प्रधानाध्यापक द्वारा एक गार्ड फाइल में मूल्यांकन अभिलेख के रूप में शाला में ही सुरक्षित रखा जाए। मॉनिटरिंग के समय चाहे जाने पर उसका अवलोकन कराया जाए। अगला निर्देश कुछ इस तरह से है कि प्रत्येक कक्षा व विषय की वर्कशीट खंड बा की जांच प्रतिदिन लिखित मूल्यांकन के उपरांत शिक्षकों द्वारा की जाएगी ताकि परीक्षा परिणाम कार्य में विलंब न हो। बच्चों द्वारा खंड आ एवं खंड बा दोनों में पृथक पृथक तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा। शिक्षकों द्वारा खंड आ एवं खंड बा के प्राप्तांकों का योग वर्कशीट के कवर पृष्ठ पर निर्धारित स्थान पर अंकित किया जाए। दोनों खंडों में प्राप्तांकों के योग के आधार पर ग्रेड अंकित किया जाएगा। तदुपरांत अन्य अभिलेखों में बच्चों के अंक ऑब्लिक ग्रेड अंकित किए जाएं।
बिंदु क्रमांक 11 कुछ इस तरह से है कि परीक्षा फल का निर्धारण, कक्षोन्नति और प्रगति पत्रक में ग्रेड भरना। प्रगति पत्रक में केवल निम्नलिखित प्रविष्टियां की जाए। जिन माह में शालाएं संचालित हुई हैं उन माहों में विद्यार्थियों को सह शैक्षणिक क्षेत्रों व व्यक्तिगत सामाजिक गुणों के आधार पर ग्रेड क्वालिटेटिव टीप अंकित की जाए, किंतु उन्हें वार्षिक परिणाम तैयार करने में अधिभार नहीं दिया जाए। अर्धवार्षिक मूल्यांकन के प्राप्तांकों के आधार पर ग्रेड अंकित किया जाए। वार्षिक मूल्यांकन जो कि 100 अंकों का होगा कि प्राप्तांकों के आधार पर ग्रेड अंकित किया जाए। वार्षिक परिणाम ग्रेड प्रति विषय 150 अंक के मान से समस्त विषयों के प्राप्तांकों के महायोग से प्राप्त कुल प्राप्तांकों के आधार पर वार्षिक परिणाम की ग्रेड अंकित की जाए। शेष प्रविष्टियां रिक्त रखी जाए। प्रगति पत्रक में ग्रेड अंकित किए जाकर 28 से 30 अप्रैल तक परिणाम की घोषणा कर समस्त बच्चों को प्रगति पत्रक का अनिवार्यतः वितरण किया जाए। वार्षिक परिणाम में ई ग्रेड प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को कक्षोन्नति देकर कठिनाइयों का निदान करके विशेष शिक्षण किया जाए। शैक्षणिक स्तर में सुधार हेतु विशेष कक्षाएं लगाई जाएं। इनके लिए सुविधा अनुसार एक कालखंड प्रतिदिन रखा जाए। इस तरह से कुछ निर्देश दिए हैं और ये निर्देश जारी हुए हैं संचालक rajyashikshakendra की ओर से। उम्मीद है आप निर्देशों के अनुरूप परीक्षाएं संचालित करेंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।